नमस्कार कक्षा 10 exercise 4.3 का question number 7 आजम करने जा रहे हैं दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है दो संख्याओं है उनके वर्गों का अंतर 180 है छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का 8 गुना है दोनों संख्याओं ग्याद कीजिए तो बच्चो इसमें सबसे पहले हम मान लेते हैं मालो पहली संख्या बराबर है एक्स और दूसरी संख्या को हम वाई माल लेते हैं दूसरी संख्या को हम वाई माल लेते हैं आए अब हम आगे देखते हैं सबसे पहले देखिए छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का 8 गुना है या तो हम इसे मान लेते हैं छोटी संख्या और दूसरी संख्या की जगा हम लिख देते हैं बड़ी संख्या अब ठीक है बच्छोटी संख्या बराबर X बड़ी संख्या बराबर Y अब कोशन देखें छोटी संख्या का वर्ग छोटी संख्या है X तो X का work किसके बराबर है बड़ी संख्या का 8 गुना बड़ी संख्या है Y इसका 8 गुना ठीक है बच्चो तो यहां से देखे Y किसके बराबर होगा 8 इदर Y के साथ गुना हो रहा है उधर जाएगा तो भागो जाएगा बराबर बराबर y के आ जाएगा इसको माल ले equation number 1 दूसरा जो हमें दिया गया है वो दिया गया है दो संख्याओं के वर्गों का अंतर देखो तो बड़ी संख्या है y y का वर्ग छोटी संख्या है x इसका वर्ग दोनों संख्याओं के वर्गों का अंतर बराबर है 180 के अब हम क्या करेंगे यहां इसको हम ऐसे ही रहने देते हैं इसकी जगा यही रहने देते हैं equation 8 y अब देखे ध्यान से y square minus x square की जगा में लिख सकता हूँ 8 y x square किसके बराबर है 8 y के x square की जगा में सकता हूँ 8 y 180 यहाँ प्लस का है बराबर क्या आगे जब यह इधर जाएगा तो यह हो जाएगा माइनस बराबर 0 एक बार दुबारा देख लो हमने छोटी संख्या को माना X बड़ी संख्या को माना Y तो question के इसाब से देखिए चोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है चोटी संख्या है X, X का वर्ग बराबर है बड़ी संख्या Y का आठ गुना यानि X स्क्या Y बराबर 8Y दूसरी चीज है दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है तो बड़ी संख्या थी Y तो Y का वर्ग माइनस छोटी संक्या है X, X का वर्ग, इन दोनों का अंतर 180 के ब्राबर है अगले स्टेप में देखे, X स्क्यर 8Y के ब्राबर था तो X स्क्यर की जगा लिख दिया 8Y 180 ब्राबर के आगे प्लस का था, तो ब्राबर से पहले जाएगा तो माइनस का हो जाएगा ये बनगी एक द्वी घात सूत्र अब हम यहाँ पे लगवाएंगे द्वी घाती सूत्र के अनुसर ये हम द्वी घाती समिकरन बनगी इसे हम हल करेंगे द्वी घाती सूत्र के अनुसर द्वी घाती सूत्र किसके ब्राबर है अगर X का है तो X अगर Y है तो Y Y ब्राबर होगा माइनस B प्लस माइनस अंडरोट B स्केर माइनस 4AC अपन 2A आईए इसे हल करते हैं देखो इसको जब हम A Y स्केर प्लस B Y प्लस C ब्राबर 0 के साथ मिलाएंगे तो हमारे पास आजाएगा देखो A के ब्राबर आगया Y के साथ है A Y के साथ यहां है 1 तो A आगया 1 Y के साथ है माइनस 8 Y के साथ है B इसका मतलब B आगया माइनस 8 और बिना X Y वाली रखमे 180 इसका मतलब C आगया माइनस 180 क्योंकि इसके साथ माइनस का भी निशान है इन वाली इसको हम यहां डालेंगे देखो माइनस इन्टू माइनस B माइनस इन्टू B B कितना माइनस 8 तो यह हो गया माइनस 8 प्लस माइनस अंडरूट B स्केर B है माइनस 8 तो माइनस 8 का स्क्वेर, माइनस 4AC, 4 into A, A कितना है, 1, into C, C कितना है, माइनस 180, अब आन, 2 into A, A कितना है, बच्चों, 1, इसे हम हल करते हैं, Y बरबर, minus into minus 8, plus 8, plus minus, root, minus 8 का स्क्वेर, minus का स्क्वेर, plus 8 का स्क्वेर, 8, 8, 64, minus into minus, plus, 4, गुना 18, 18, चोके होता है, 72, और 7 में एक 0, यानी 720, ठीक है, बच्चों, 8, 8, 64, sorry, ये 64 है वेटा, 64, ठीक है, ये 6 है, 64, बटा, 2, गुना 1 होगा, 2, अब इसे हल करते हैं, देखें, 8, plus, minus, 64, plus, 720 हो गया, 784, ठीक है, बच्चों, 724 होता है, 784, बटा, 2, तो हमारे पास देखें, 8, plus, minus, बटे, 784 का रूट, जब आप 784 का रूट निकालोगे, तो वो बराबर आएगा, 28 के, बटा, 2 आगया, अब इसे हल करने के लिए, हम क्या करेंगे, यहां देखें, प्लस और, minus, 2 निशान है, तो एक बार लेंगे, plus का निशान, तो हमारे पास आजएगा, 8, plus, 28, बटा, 2, और जब हम लेंगे, minus का निशान, तो हमारे पास आजएगा, 8, minus, 28, बटा, 2, इसे हम हल कर लेते हैं, य बराबर, 8 में, 28, प्लस किया, 8, 28, 36, बटा, 2, 36 को 2 से कार दिया, तो आगया, 18, इसका मतलब, y की वैल्यू आगे, 18, यहां देखें, y बराबर, plus, minus, minus, 28 में से, 8 निकाल दिया, 20, 7 में साइन, बड़ी रखम का, minus, बटा, 2, 2 से minus, बीट कर जाएगा, तो minus 10, इसका मतलब, य क्या था, य थी, y जो minus 10 है, इस y की, minus 10 को हम, neglect कर देंगे, तो हमारे पास आगया, y बराबर, 18, ठीक है, और, y क्या थी, हमारे पास, बड़ी संख्या, तो बड़ी संख्या हो गई, बराबर y, और y बराबर है, 18 के, ठीक है, बच्चो, अब, हमें निकालना है, x, x square बराबर था, 8 y के, x square बराबर था, 8 y के, यानि की, 8 गुना y, y है, ठारा, 8 गुना ठारा, 144, यदि x square, 144 के बराबर है, तो x किसके बराबर होगा, 144 के रूट के बराबर, तो x की value आजएगी, 144 का रूट होता है, 12, इसका रथी है, यदि y आया है, 18, तो x आया है, 12, ये x और y, यानि, दो संख्या हमें निकालनी थी, चोटी संख्या और बड़ी संख्या, ठीक है बच्चों, तो हमां यहां लिख सकते हैं, बड़ी संख्या वह थी और चोटी संख्या, बराबर 12 ये बड़ी संख्या और ये छोटी संख्या ये हमारा उत्तर निकल गया है आशा करता हूँ ये प्रेशन आपको समझाया होगा जहां से ना समझाया हो थोड़ा सा प्रेशन पीछे ले जाकर वीडियो पीछे जाकर दुबारा देख लिजेगा दन्यवाद